आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, वाटर हाइसिंथ की चर्चा करेंगे। पूरी दुनिया में वाटर बॉडीज़ के अंदर पाया जाने वाला ये खरपतवार है। इसके औषधीय गुण हो सकते हैं, कमर्शियल यूटिलाइजेशन इसका हो सकता है, किस प्रकार से हो सकता है आज ही हम जानेंगे। आइकॉर्निया क्रेसिप्स भी कहते हैं और इसको हम Pontederia_crassipes भी कहते हैं और पोंटीडेरिसी कुल का ये प्लांट है। इसको ये जो आप ग्रीन leaves देख रहे हैं साथियों, इनके अंदर Carotene पाया जाता है और इसके अंदर कई प्रकार के मिनरल्स पाए जाते हैं। मुख्य रूप से पोटाशियम इसके अंदर पाया जाता है। अगर आपकी सॉइल में पोटाशियम की कमी हो गई है तो नेचुरल बायो फर्टिलाइज़र के रूप में भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आप इसकी चॉपिंग करके पाउडर बना के रख सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही इकट्ठा कर लीजिए। क्या होता है, चॉपिंग करने से डिग्रेडेशन फास्ट हो जाता है और मिनरल्स की कमी को जल्दी ये पूरा कर देता है। ये नेचुरल Biofuel का कार्य भी करता है और इसके अंदर पाए जाने वाला जो फाइबर होता है ये बायोपोलीमर का कार्य करता है। आजकल इसी के फाइबर से साड़ियाँ तैयार की जा रही हैं जो कि स्किन की प्रॉब्लम्स को भी ठीक करने का कार्य करती हैं और जिन व्यक्तियों को एलर्जिक रिएक्शंस ज़्यादा होती हैं सिंथेटिक कपड़े से, उस प्रकार के लोगों के लिए महान और गुणवत्ता पूर्वक तैयार की गई साड़ियाँ और कपड़े विशेष उपयोगी हैं। गर्मियों से हमारे शरीर में होने वाली रेडनेस, ईचिंग से बचाते हैं, न केवल बचाते हैं बल्कि अच्छी स्किन टोनिसिटी को रखने में भी सहायक होते हैं। साथियों, इसकी जो जो जड़ आप देख रहे हैं ये बायो फर्टिलाइज़र के रूप में आप उपयोग में ला सकते हैं और इसके अंदर यहाँ से आप इसको काट के अगर रख लेंगे तो इसमें सेलुलोज पाया जाता है, हेमीसेलुलोज, सेलुलोज, लिग्निन्स ये सब पाए जाते हैं। आप इसको सेल कल्चर के लिए और फार्मास्यूटिकल एड के पर्पज़ के लिए भी उपयोग में ला सकते हैं। ये तो रही मित्रों इसके एक्स्ट्रा बेनिफिट्स की बात। अगर घाव है, वुंड healing करना चाहते हैं तो आप इसको पेस्ट बनाकर घाव पे भर दीजिए, घाव को हील करता है, इन्फ्लामेशन को कम करता है। और इसका आप काढ़ा बनाकर सेवन करते हैं तो Worms को शरीर के बाहर निकालने का कार्य करता है। एक्सेस मात्रा में, ज़्यादा डोज में अगर आप इसको लेते हैं तो वॉमिटिंग के माध्यम से शरीर के टॉक्सिन्स को निकालने का भी कार्य करता है। इसको आप केवल वीड ना समझें, इसको आप औषधीय व हमारे सामान्य जीवन में उपयोग होने वाला एक वाटर प्लांट समझें, वाटर हाइसिंथ इसको समझें और इसको अच्छी इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए उपयोग में आप इसको ला सकते हैं। मित्रों, इसका डिकॉक्शन आप अगर पीते हैं तो शरीर के अंदर लिपिड प्रोफाइल को बैलेंस करने का कार्य करता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, टॉक्सिन्स के रिमूवल के माध्यम से ओबिसिटी का भी ये समाधान करता है, मोटापे को कम करता है। मित्रों, वाटर बॉडीज़ के पास ये आसानी से मिलता है, आप इसको इकट्ठा कर लें और इकट्ठा करके इससे इकोनॉमिक बेनिफिट्स आप लें, अपनी सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाएं, organic cultivation करें, इससे अपना पाउडर बनाकर रख सकते हैं शरीर की टॉक्सिन्स को दूर करने के लिए, इन्फ्लामेशन वाउंड healing के लिए, पेट के कीड़ों की समस्या के लिए, विटामिन ए की कमी को पूरा करने के लिए, मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए आप इसका दो से तीन ग्राम सुखाया हुआ चूर्ण, पत्थर का चूर्ण आप उपयोग करें। आपदा को अवसर में बदलने का प्रयास करें, क्योंकि समस्त भारत में और भारत के अलावा पूरे विश्व में जहाँ भी वाटर बॉडीज़ होती हैं, पानी के फ्लो को चेक करने का ये कार्य करता है, हैवी मेटल्स का अवशोषण कर लेता है। तो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो होती है वो जीव जंतु जो जल में रहते हैं उनके लिए ऑक्सीजन को शोषित करने के बाद BOD की डिमांड बढ़ा देता है और उन जीव जंतुओं के लिए ये हानिकारक हो जाता है। तो इसको आप इकोनॉमिक पर्पज़ से इस्तेमाल करें, इसको इकट्ठा कर लें और इसको उपयोग में लाएं। फाइबर बनाने के लिए, साड़ियाँ बनाने के लिए, फार्मास्यूटिकल पर्पज़ से, health बेनिफिट से आप इसको अच्छी तरह से उपयोग में ला सकते हैं। प्लांट प्रकृति का दिया हुआ वरदान है और इसको अच्छे उपयोगों में हमें लाना चाहिए। आप देख सकते हैं ये इसकी अवस्था के बाद इसमें फ्लावर्स आ जाते हैं। फ्लावर्स को भी हम उपयोग में लाते हैं आँखों की समस्या को दूर करने के लिए। और अधिक जानकारी के लिए मित्रों आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं और आप सबके अच्छे अच्छे मैसेजेस हमें मिलते रहते हैं, आपकी क्वेरीज हमें मिलती रहती हैं। कल सुबह साढ़े छः बजे फिर एक प्लांट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।